नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Gyan Danvir पे। साथियों, कल मैंने 6 to 8 अभ्यर्थियों के लिए कट ऑफ वीडियो अपलोड किया था। उसमें मैंने तमाम सब्जेक्ट का एनालिसिस किया था। जितने भी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम हुआ था सभी सब्जेक्ट का अलग-अलग करके फुल डिटेल एनालिसिस के साथ कट ऑफ का एनालिसिस किया था। साथियों, आज हम फिर से 9-10 का सभी सब्जेक्ट का कट ऑफ का एनालिसिस इस वीडियो में करेंगे। कल के वीडियो को आपने बहुत ही अच्छा प्यार दिया और बहुत से अभ्यर्थी उसको देखे। अगर आप अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर ज़रूर देखिएगा। फिलहाल पहले आज के इस वीडियो को देखिए। साथियों, एक ही वीडियो में सभी वर्ग के कैटेगरी को एनालिसिस करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। साथियों, अगर 6 टू 8 का, 9 टेंथ और 11 ट्वेल्थ का हम एक ही वीडियो में कर दें तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इसी कारण साथियों, आज के इस वीडियो में हम चूज़ किए हैं 9 टेंथ अभ्यर्थियों के लिए, वो भी आपको सभी सब्जेक्ट का, मैथ का, एसएसटी का, हिंदी का, उर्दू का, इंग्लिश का, साइंस का, संस्कृत का और जितने लैंग्वेज सब्जेक्ट हो पाएंगे, जितना पॉसिबल होगा उसको हम इस वीडियो में करेंगे। साथियों, आज के वीडियो में आप फिर से पेशेंस बनाकर रहिएगा ताकि आपको एक एक बात समझ में आए। अगर वीडियो को आप कंप्लीट नहीं देखिएगा तो हो सकता है कि कुछ आपको मिस हो जाए। इसके चक्कर में आप गलत कमेंट कीजिएगा कि सर आपने कट ऑफ गलती बताया। साथियों, आपको हम एक एक करके बताएंगे कि किस वर्ग में कितने अभ्यर्थी भाग लिए थे, कितना फॉर्म फिलअप किया गया था, कितना कंपटीशन होगा, एक सीट पर कितने अभ्यर्थी फाइट करेंगे, एक एक करके हम आपको बताएंगे। साथियों, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। देखिए, हम सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं कि जैसे कि आपने देखा होगा माननीय अतुल प्रसाद का ट्वीट जो कि कल किया गया था, बताया गया था उनके द्वारा कि आप सबों का जो OMR है वो स्कैनिंग होना स्टार्ट हो गया था। जितने भी अभ्यर्थी एग्जाम दे दिए हैं उनका OMR एक एक करके स्कैन किया जा रहा है। अतुल प्रसाद के द्वारा ऐसा संज्ञान में आया है कि आपका जो रिजल्ट है दिसंबर माह के अंतिम में या जनवरी के फर्स्ट वीक में आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है BPSC TRE 2.0 को। लेकिन साथियों, जो अभ्यर्थी एग्जाम देकर आए हैं वह तमाम तरीके के वीडियो ढूंढ रहे हैं यूट्यूब पे और टेलीग्राम ग्रुप में कि आखिर कितना कट ऑफ जा सकता है। साथियों, अगर आप इससे परेशान हैं कि कट ऑफ कितना जाएगा तो आपको एक एग्जैक्ट एनालिसिस के साथ इस वीडियो में हम बताएंगे, आपको दूसरा वीडियो देखने का कोई ज़रूरत नहीं है। साथियों, जैसा कि आपने देखा कि कुछ कुछ ऐसे, अ, अ, OMR हैं जिसको अपलोड कर दिया गया है। जैसा कि 7 तारीख वाला जो एग्जाम था उसका OMR upload कर दिया गया है, जो कि आपको दिनांक पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस से ग्यारह बारह दो हज़ार तेईस तक वेबसाइट पर रहेगा। अभ्यर्थी लॉगिन करके देखे भी, है ना, और आंसर भी मैच किए। साथियों, क्वेश्चन राइज के लिए आपको पता है कि चैलेंज करने का भी डेट दिया गया है, उसके जस्ट बाद आपको फाइनल आंसर की मिलेगा और फाइनल आंसर की के बाद OMR से आप मैच करने के बाद आपको तुरंत ही रिजल्ट, है ना, पब्लिश कर दिया जाएगा। लेकिन साथियों, हम आपको बताएंगे अभी 9th 10th में एक एक करके सभी विषय का, लेकिन इसमें थोड़ा सा समझने वाली बात है कि अभ्यर्थी कितना फॉर्म फिलअप किए थे, कितने अभ्यर्थी आपको, कितने अभ्यर्थी के साथ आपका कंपटीशन है, कितने अभ्यर्थी एग्जाम में प्रेजेंट हुए थे और टोटल सीट कितना था। हम एक एक करके कलेक्ट किए हैं, जितना पॉसिबल हो सका हम किए हैं। लेकिन इसमें भी अगर कोई मिस्टेक हो जाए हमसे तो ज़रूर आप हमें कमेंट कीजिएगा, हम निश्चित रूप से उसको सुधारेंगे। साथियों, इस प्रकार का वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगता है, क्योंकि इस कट ऑफ वाले वीडियो को लेकर हम दो दिन से एनालिसिस कर रहे हैं और फाइनली अभी हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, है ना। और साथियों, आपको बता दें कि हम एक ही नहीं, तमाम जितना भी सब्जेक्ट है सबका एक एक करके हम लिस्ट यहाँ पर रखे हैं, है ना। हम एक एक करके हैंड रिटन यहाँ पर लिस्ट है जो एनालिसिस हो सका किए हैं। तो इसमें सबसे पहले हम चर्चा करेंगे इंग्लिश 9th 10th अभ्यर्थियों के लिए, है ना। अभी आपको इसमें कट ऑफ नहीं बताएंगे, पहले जो प्री एनालिसिस है उसको समझिए आप। देखिए, जैसा कि आपने यहाँ पर आ, देखा कि total form fill up students जो हैं वो आपको चौदह हज़ार तीन सौ चौबीस अभ्यर्थी फॉर्म फिलअप किए थे। अभ्यर्थी एग्जाम में मतलब जो प्रेजेंट हुए थे ग्यारह हज़ार के करीब, लेकिन टोटल सीट आपका चार हज़ार छः सौ अट्ठासी है। साथियों, इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें इंग्लिश सब्जेक्ट में 9th 10th में, तो आपका जो कंपटीशन है, आपका जो फाइट है, कम से कम टू स्टूडेंट्स पर सीट पर होगा, मतलब एक सीट पर दो स्टूडेंट फाइट करेंगे। साथियों, इसके आधार पर हम कट ऑफ बहुत ही अच्छे तरीके से एनालिसिस के साथ बनाए हैं, पहले इसको आप समझिए। चलिए अगला हम देखते हैं उर्दू। देख सकते हैं कि उर्दू लैंग्वेज सब्जेक्ट है, इसमें अभ्यर्थी जो टोटल फॉर्म फिलअप किए थे वह आपको यहाँ पर दिख रहा है कि पचपन, पाँच हज़ार पाँच सौ पैंतीस, पाँच हज़ार पाँच सौ पैंतीस अभ्यर्थी फॉर्म फिलअप किए थे। अभ्यर्थी जो एग्जाम में प्रेजेंट हुए थे वह पैंतालीस सौ, आपका जो सीट है उर्दू में वह एक हज़ार आठ सौ पैंसठ। अगर इसको देखा जाए तो लगभग लगभग यहाँ पर आपको तीन स्टूडेंट एक सीट पर फाइट कर रहे हैं, आपको तीन स्टूडेंट पर सीट पर फाइट है ना कर रहे हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी भीड़ अधिक जरूर है, है ना। थोड़ा सा देखिएगा, अब यहाँ पर हम संस्कृत का बात कर लेते हैं। संस्कृत में जो अभ्यर्थी फॉर्म फिलअप किए थे वो आपको तीन हज़ार तीन सौ चौरासी, प्रेजेंटेशन का बात करें तो लगभग सभी अभ्यर्थी प्रेजेंट हुए थे, तीन हज़ार अभ्यर्थी प्रेजेंट हुए थे और टोटल सीट यहाँ पर आपको तीन हज़ार बयालीस। मतलब साथियों आप देख सकते हैं यहाँ पर एक दिलचस्प बात है कि जितने सीट हैं, है ना, उतने ही अभ्यर्थी एग्जाम दिए हैं, मतलब एक सीट पर एक। इसके आधार पर साथियों थोड़ा सा कंपटीशन होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो डाटा मिला है कि अभ्यर्थी के अभ्यर्थियों के प्रेजेंटेशन का, यहाँ पर एग्जैक्ट डाटा हम आ, पेपर के माध्यम से लिए हैं, क्योंकि न्यूज़ पेपर प्रतिदिन पब्लिश किया जाता था जिस दिन एग्जाम होता था। हो सकता है कि उसमें कुछ डाटा कम या कुछ डाटा ज़्यादा हो, तो उसके अकॉर्डिंग हो सकता है कि अभ्यर्थी ज़्यादा प्रेजेंट हुए हो और न्यूज़पेपर में कम छपा हो, तो ऐसे में थोड़ा सा कंपटीशन इसमें भी है। तो इसके अकॉर्डिंग आपको हम कट ऑफ दिखाएंगे। साथियों देखिएगा, थोड़ा सा इस पे गौर कीजिएगा। देखिए हम आपको कट ऑफ बताएंगे, इसके आधार पर तो जितना अभ्यर्थी संस्कृत में फॉर्म फिलअप किए हैं उसका नौकरी लगना लग जाना चाहिए, नहीं। आप इस बात को थोड़ा सा समझिएगा कि आपका जो सीट है वह दो पार्ट में डिवाइड होता है। इसमें अभ्यर्थी आपको पता है मेल भी भाग लिए थे और फीमेल भी भाग लिए थे। ऐसे में मेल में आधा सीट और फीमेल में आधा सीट बढ़ जाता है। तो इस प्रकार से आप जानते हैं कि यहाँ पर पुरुष अभ्यर्थियों को, है ना, यहाँ पर कंपटीशन मतलब फाइट करने में थोड़ा सा मुश्किल होगा। मतलब क्या, यहाँ पर कंपटीशन पुरुष अभ्यर्थियों के लिए बढ़ जाएगा। तो ऐसा नहीं समझिए कि एक सीट पर एक अभ्यर्थी है मतलब सबका हो जाएगा। तो यहाँ पर मेल फीमेल का बात आ जाता है पचास परसेंट आरक्षण का, तो इसके अकॉर्डिंग आप समझ सकते हैं। हिंदी का बात करें साथियों, हिंदी में टोटल सीट जो हुआ है आपका चार हज़ार छः सौ पंचानवे, टोटल फॉर्म फिलअप इक्कीस हज़ार हुआ था और सत्रह हज़ार अभ्यर्थी यहाँ पर प्रेजेंट हुए थे। अगर इसमें हम देखें आपका कंपटीशन कितना फाइट होगा, है ना, तो देख सकते हैं कि आपका 3.6 लगभग आपको चार स्टूडेंट पर सीट पर पड़ता है, मतलब एक सीट पर चार स्टूडेंट। यहाँ पर भी भीड़ आप, आपको अधिक देखने को मिलता है, लेकिन साथ ही यहाँ पर भीड़ कुछ नहीं है। जब आप आगे बढ़िएगा तो आपको भीड़ और भी अधिक मिलेगा। देख सकते हैं कि यहाँ पर फॉर्म फिलअप आपको मैथ सब्जेक्ट में टोटल इकसठ हज़ार हुआ था। यहीं अगर हम बात करें अभ्यर्थियों के प्रेजेंटेशन का एग्जाम में BPSC TRE 2.0 में, तो इसमें आपको बावन हज़ार अभ्यर्थी प्रेजेंट हुए थे। हम यहाँ पर अगर देखते हैं सीट की संख्या तो तीन हज़ार एक सौ नवासी बहुत ही कम सीट है। ऐसे में साथियों इसका जो भीड़ है, अभ्यर्थी जो फाइट करेंगे, इसमें जो कंपटीशन होगा आपको सत्रह स्टूडेंट पर सीट पर होगा। इसके अकॉर्डिंग आप समझ सकते हैं साथियों कि इसका कट ऑफ कितना हाई जा सकता है। आगे देखिएगा, इससे भी अधिक आपको एसएसटी विषय में देखने को मिलेगा। एसएसटी में जब आप देखेंगे तो फॉर्म फिलअप करने वाले स्टूडेंट जो है वो एसएसटी सब्जेक्ट में आपको नवासी हज़ार पाँच सौ छिहत्तर है ना। वही अगर हम बात कर लेते हैं कि अभ्यर्थियों के प्रेजेंटेशन का, तो आप देख सकते हैं कि अभ्यर्थी जो प्रेजेंट है आपको पचासी हज़ार अभ्यर्थी यहाँ पर प्रेजेंट हैं। और टोटल सीट का बात करें तो 1950 जो कि बहुत ही कम सीट है।
साथियों, हम बात कर लेते हैं कि इसका जो कंपटीशन होगा वह कितना है होगा। सबसे अधिक कंपटीशन हम देख रहे हैं यहाँ पर एसएसटी विषय में ही है। एसएसटी विषय में आपको 44 स्टूडेंट पर सीट, मतलब आपका जो फाइट है एक सीट पर अभ्यर्थी 44 यहाँ पर फाइट करेंगे। साथियों, बहुत ही अधिक इसमें कंपटीशन देखने को मिल रहा है। आगे अगर हम देखें एग्जाम के डिफिकल्टी लेवल का, मतलब अभ्यर्थियों के भीड़ के अकॉर्डिंग कि कितना किसमें भीड़ है, किसका कट ऑफ कम जा सकता है, थोड़ा समझिएगा। सबसे अधिक अगर देखा जाए एग्जाम का डिफिकल्टी लेवल, इसको थोड़ा सा इस वर्ड को क्रॉस कर देते हैं, ये वर्ड डिफिकल्टी लेवल पर नहीं जाता है। अभ्यर्थियों के भीड़ के अकॉर्डिंग, मतलब कितना अभ्यर्थी है ना, किसमें है, किसमें किसमें कंपटीशन ज़्यादा है, इसको देखिएगा। एसएसटी विषय में सबसे अधिक, उसके बाद मैथ में, उसके बाद साइंस में, फिर हिंदी, उर्दू, इंग्लिश और संस्कृत। सबसे कम आपको भीड़ संस्कृत में देखने को मिलेगा, मतलब कटअप भी इसका कम ही जाएगा, है ना, क्योंकि संस्कृत में अभ्यर्थी कम होते हैं। साथियों, आपको पता है कि कट ऑफ संस्कृत में वही आपको एक सीट पर एक अभ्यर्थी फाइट करते हैं, लेकिन वह अदर स्टेट वाला भांज थोड़ा सा वो गड़बड़ हो जाता है। इसी कारण आपको बता दें कि उसके अकॉर्डिंग मेल अभ्यर्थी को ज़्यादा फाइट करना पड़ेगा। साथियों, अब थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं कि कुछ ऐसे अभ्यर्थी होंगे, है ना, जिसको पता नहीं होगा कि कम से कम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया क्या होता है BPSC TRE में। साथियों, आपको बता, बता दें कि बिहार शिक्षक भर्ती बीपीएससी के द्वारा जो अभी टीचर का एग्जाम लिया जा रहा है, इसमें आपको अभी जो हम बताएंगे वह आपको हम अनुमानित कट ऑफ बताएंगे, लेकिन आप एग्जाम क्वालिफाई कितना पे करेंगे, यहाँ पर आपके सामने चार्ट बनाया गया है, आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पर जनरल में आप 40% लाते हैं टोटल 120 का, लगभग 48 मार्क के बराबर, तो आप मेल में क्वालिफाई होते हैं। अगर फीमेल हैं तो आपको उनचालीस मार्क लाना होगा। इसी प्रकार साथियों 44 मार्क ओबीसी का है ना, 48 मार्क आपको ईडब्ल्यूएस का। यहाँ हालांकि ईडब्ल्यूएस का यहाँ पर नोटिफिकेशन में कोई चर्चा नहीं था कितना क्वालिफाइंग मार्क है, तो ये जनरल के बराबर यहाँ पर हम रख दिए हैं। ईबीसी में आपको लगभग इकतालीस, क्योंकि 40.8 होता है चौंतीस परसेंट एक सौ बीस का, है ना। अगर एससी का बात करें, एससी, एसटी और पीएच उनचालीस मार्क आपको लाना है, उनचालीस मार्क आपको सभी वर्ग के फीमेल को भी लाना है। ऐसा साथियों आपने समझ गया। लेकिन अगर हम बात करते हैं आगे, अभी साथियों थोड़ा सा पेशेंस बनाकर रखिएगा, आपको कटअप भी हम एक एक करके बताएंगे। देखिए साथियों, आपको पता है कि रिजल्ट जब पब्लिश किया जाता है उसके दरमियान होता क्या है कि जब मान के चलिए कि जनरल का cut off last cut off सत्तर गया और उस सत्तर कट ऑफ में ऐसे अभ्यर्थी बहुत सारे होते हैं जिसका मार्क सत्तर होता है, तो ऐसे में आपको पता होगा कि सत्तर लाने वाले अभ्यर्थी अधिक है, सीट की संख्या बहुत ही कम है, तो ऐसे में इकहत्तर वाले का सबका तो ज्वाइन हो जाएगा, लेकिन सत्तर पे आकर एक टाई ब्रेक होगा। तो साथियों Atul Prasad के द्वारा, उस टाई ब्रेक को इस बार अलग तरीके से डेट ऑफ बर्थ वाइज नहीं, अलग तरीके से तरीके से एनालिसिस किया गया है। साथियों, आपको बता दें, इस बार टाई होने पर पहले भाग तीन में विषय वाले प्रश्न में आए अंक को पैमाना बनाया जाएगा। मतलब साथियों, आपने जो एग्जाम दिया है तीस मार्क का लैंग्वेज सब्जेक्ट का, तो इसमें आपको बता दें कि तीस मार्क में आपका कितना मार्क आ रहा है उसके अकॉर्डिंग आपका पैमाना बनाया जाएगा। सपोज कीजिए कि दो सीट है, दो सीट है, अभ्यर्थी तीन है, मान के चलिए आपका मार्क हिंदी में छब्बीस है और मेरा बाईस है, तो साथियों आपको पहले लेगा, लेकिन मेरा अगर सीट बचेगा तब लेगा, नहीं तो नहीं लेगा। आप समझ गए होंगे साथियों। इसके आधार पर आगे हम देख लेते हैं कि जब इस कंडीशन में मामला बराबर हो जाएगा तब क्या चीज़ फॉलो किया जाएगा। देखिए, विषय में समान अंक होने की स्थिति में, मतलब आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट में समान अंक हो जाएगा, उस स्थिति में क्वालिफाइंग वाले हिस्से में आए अंक को आधार बनाया जाएगा और उनमें से अधिक अंक लाने वाले का चयन होगा। वहाँ भी समान अंक पर उम्र और उम्र भी समान होने पर नाम के प्रथम अंग्रेजी वर्णमाला के अंक को आधार बनाया जाएगा। साथियों, अगर क्वालिफाइंग पेपर में लैंग्वेज सब्जेक्ट में सेम मार्क दोनों का रहेगा, है ना, हाँ, और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ देखा जाएगा, डेट ऑफ बर्थ में भी समान पाया जाएगा तो आपको अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम लेटर को मिलाया जाएगा, इसके अकॉर्डिंग आपको दिया जाएगा। साथियों, अगर आ, आगे अंग्रेजी वर्णमाला के अंक को आधार बनाकर मेधा सूची में जगह दी जाएगी। वही साथियों, आपने समझा टाई ब्रेक का जो मामला था, हमने पहले ही इसको बताया था पिछले वाले वीडियो में। अब आगे हम देख लेते हैं कि यहाँ पर आपको 9th-10th में अलग-अलग सब्जेक्ट में कितना कट ऑफ जा सकता है, जो अनुमानित कट ऑफ होगा, है ना, इस पे हम बात करेंगे। साथियों, हम एक एक करके सभी सब्जेक्ट का एनालिसिस करेंगे। आप वीडियो में ज़रूर लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आपको एक एक करके कंप्लीटली समझ में आए। साथियों, अभी जो आपको हम कट ऑफ बताएंगे वह एक विशेष एनालिसिस पर आधारित है, क्योंकि हम इसको बनाने में कम से कम दो दिन समय दिए हैं एक एक करके, इसी कारण आपके सामने केवल कट ऑफ का प्रेजेंटेशन कर रहे हैं, तो थोड़ा सा समझिएगा। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सबसे पहले एसएसटी सब्जेक्ट का। ध्यान दीजिएगा, एसएसटी सब्जेक्ट जो है आपको अभी इसमें बताया जाएगा सोशल साइंस। इसको थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं, है ना। देखिए यहाँ पर एसएसटी का बात कर लेते हैं, है ना। एसएसटी में एक एक करके कैटेगरी वाइज आपको हम बताएंगे। ध्यान दीजिएगा, हम इसमें जब आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले जनरल जनरल कैटेगरी के मेल का बात करें तो इसमें जैसा कि मैंने आपको बताया कि सबसे अधिक कंपटीशन आपको एसएसटी में ही रहने वाला है, तो थोड़ा समझिएगा, आपको यूआर में 75 से 80 के बीच में, 75 से 80 के बीच में रहने वाला है क्या चीज़ का, मेल का कट ऑफ। आप इस 75 को नहीं रखिएगा ध्यान में, आप 80 भी रख सकते हैं, क्योंकि एसएसटी में सबसे अधिक भीड़ है। यही अगर हम फीमेल का बात करें तो आपको 70 प्लस मार्क है, 70 प्लस या 75 तक आप मार्क लाए हैं फीमेल में जनरल में एसएसटी से, तो आप समझिए कि आपका होने का चांस अधिक बन रहा है। साथियों, अगर हम ईडब्ल्यूएस का बात कर लेते हैं तो ईडब्ल्यूएस में आपको 70 से 74 के बीच में मेल अभ्यर्थी, 70 से 74 के बीच में अगर आपका मार्क है तो आप समझिए आपका नौकरी नौकरी पक्का है। वहीं अगर हम बात कर लेते हैं कि ईडब्ल्यूएस फीमेल का, तो ईडब्ल्यूएस फीमेल में आपको पैंसठ से 70 के बीच में मार्क होना अनिवार्य है, पैंसठ से 70 के बीच में, क्योंकि इसका कट ऑफ भी इतना तक जाने का चांस बन रहा है। साथियों, हम बात कर लेते हैं अब ओबीसी, जिसको बीसी भी कहते हैं, है ना, तो 70 से 75 के बीच में मेल का, 70 से 75 के बीच में मेल का, ये दोनों का कट ऑफ लगभग समान रहता है, है ना। और अगर हम बात कर लेते हैं कि बीसी फीमेल का, तो वो पैंसठ से सत्तर, पैंसठ से सत्तर के बीच में आपका रहने वाला है इसका कट ऑफ। अब आगे हम बढ़ जाते हैं आगे, है ना, जो ईबीसी है, ईबीसी अभ्यर्थियों के लिए हम आपको बता दें कि पैंसठ से सत्तर मेल का रख लीजिए, पैंसठ से सत्तर के बीच में आपको मेल अभ्यर्थी आ जाएंगे। और यहीं अगर हम बात कर लेते हैं कि फीमेल का, तो साठ से पैंसठ के बीच में आपको फीमेल, है ना, ईबीसी का आ जाएगा, साठ से पैंसठ के बीच में। अब आगे देख लेते हैं कि एससी कैटेगरी, एससी कैटेगरी में एसएसटी में भी भीड़ होने वाला है, तो थोड़ा सा समझिएगा, साठ प्लस अगर आप स्कोर किए हैं, है ना, एससी में, एसएसटी सब्जेक्ट 9-10 में, तो आप अपनी नौकरी को पक्का समझ सकते हैं। और यहीं अगर हम बात कर लेते हैं एससी फीमेल में, तो लगभग आपका 48 प्लस है या 55 के बीच में है, 48-55 के बीच में, तो आपकी नौकरी पक्की है, ध्यान रखिएगा। आगे एसटी का बात करें तो एसटी में आपको बता दें साथियों, वह 70 से 75 के बीच में भी इसका कट ऑफ जाएगा, क्योंकि आपको थोड़ा सा इसका लॉजिक बता दें कि एसटी में अभ्यर्थी ज़्यादा होते हैं और सीट कम है, तो ऐसे में अभ्यर्थी ज़्यादा होने के कारण इसका आपको कट ऑफ बढ़ जाएगा। थोड़ा सा समझिएगा साथियों, जब हम बात कर लेते हैं आपको एसटी फीमेल का, तो एसटी फीमेल अगर आप पैंसठ प्लस स्कोर किए हैं तो ध्यान रखिएगा कि आपकी नौकरी पक्की है। साथियों, हम बात कर लेते हैं कि पीएच, पीएच में 60 प्लस अगर आप स्कोर किए हैं तो निश्चित रूप से आप कट ऑफ के अंदर आ सकते हैं, है ना। और संतावन आप समझिएगा, संतावन प्लस, है ना, पीएस फीमेल का ध्यान रखिएगा। अब आपको हम अगला बताएंगे कि हिंदी सब्जेक्ट का कितना कट ऑफ अनुमानित जा सकता है। अभी मैंने आपको एसएसटी का बताया, अब इसमें थोड़ा सा गौर कीजिएगा कि अभी आपको हिंदी बताया जाएगा। हिंदी इस हिंदी में जब हम जनरल का बात कर लेते हैं तो जनरल में आपको पैंसठ से सत्तर के बीच में कट ऑफ जाने का चांस बन रहा है, पैंसठ से सत्तर। यह एक विशेष एनालिसिस पर आधारित है, है ना। और आपको बता दें कि यू आर फीमेल का पचपन से साठ के बीच में अगर आप स्कोर किए हैं तो निश्चित रूप से आपका, है ना, नौकरी पक्का है, ध्यान रखिएगा। अब अगर हम बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस का, तो ई डब्ल्यू एस में साथियों आपको बता दें, ई डब्ल्यू एस में जो अभ्यर्थी स्कोर किए होंगे कम से कम पचपन से साठ के बीच में, पचपन से साठ के बीच में, तो आप कट ऑफ के अंदर आ सकते हैं। और अगर पचास प्लस या तिरपन प्लस है आपका, पचास प्लस फीमेल का, तो आप समझ सकते हैं कि आप कट ऑफ में आ, आ जाएंगे निश्चित रूप से। अगर हम बी सी ओ बी सी का बात करें तो यहीं पर हम बात कर लेते हैं सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव, इसका कट ऑफ जाने का चांस बन रहा है। अब अगर हम आगे इसी में फीमेल का बात करें तो पचास से पचपन के बीच में आप अगर स्कोर किए हैं तो निश्चित रूप से आपका होने का चांस बन रहा है। साथियों आगे, आगे हम थोड़ा सा बढ़ जाते हैं कि E B C S C S T. सबसे पहले बात कर लेते हैं ई बी सी का। ई बी सी में आपको बता दें साथियों अंठावन से साठ, ई बी सी में अंठावन से साठ के बीच में अगर आप स्कोर किए हैं तो निश्चित रूप से आपका हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं E B C female. E B C female में आपको बता दें कि ई बी सी फीमेल में पचास से बावन के बीच में आप स्कोर किए हैं, पचास बावन के करीब, है ना, तो आपका भी होने का अधिक से अधिक चांस बन रहा है। साथियों आगे हम बात कर लेते हैं एससी का। एससी पचास से पचपन के बीच में अगर आपका मार्क आ रहा है, पचास से पचपन के बीच में मेल का, तो आपकी भी नौकरी पक्की है। अगर अड़तालीस प्लस स्कोर किए हैं फीमेल एससी में, तो आप समझिए कि आपका, आ, कट ऑफ में मार्क मतलब नाम जरूर आ जाएगा। आगे देखिएगा एसटी, एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी में आपको साठ से पैंसठ के बीच में अगर आप स्कोर किए हैं, साठ से पैंसठ के बीच में, है ना, तो आप निश्चित रूपेण आप इस कट ऑफ में ज़रूर रहिएगा। अगर पचपन प्लस फीमेल हैं एसटी कैटेगरी में तो निश्चित रूपेण आप कट ऑफ में आ सकते हैं। साथियों अभी जो मैंने आपको कट ऑफ बताया वह एसटी का था, लेकिन आगे हम आपको बताएंगे कि यहाँ पर पीएच का, है ना, वह सिक्सटी प्लस जाने का चांस बन रहा है, जो कि हिंदी सब्जेक्ट का। और यहीं अगर हम पचपन का पचपन बात कर लेते हैं फीमेल का। नेक्स्ट अगले, आ, अगला हम देखते हैं जो सब्जेक्ट होगा मेरा, अगला सब्जेक्ट है, आ, संस्कृत। संस्कृत हम एक एक करके सबका लेंगे, एस एन के, ध्यान रखिएगा ये संस्कृत है। संस्कृत में आपको यहाँ पर यू आर में बात करें तो सत्तर से पचहत्तर के बीच, सत्तर से पचहत्तर के बीच। और यहीं अगर हम बात कर लेते हैं इसमें फीमेल, है ना, फीमेल साठ से पैंसठ के बीच में अगर आपका स्कोर है तो आप ऐसा समझिए कि आपकी नौकरी पक्की है, फीमेल में साठ से पैंसठ।
यहीं अगर हम ओबीसी का बात कर लेते हैं तो 65 प्लस अगर आप स्कोर किए हैं 65 प्लस, तो निश्चित रूप से आप कट ऑफ में आ जाएंगे। और इसी में फीमेल अगर बात कर लेते हैं ओबीसी फीमेल, तो आपका अगर अंठावन प्लस स्कोर है तो आप निश्चित रूप से आप कट ऑफ में आ सकते हैं। यहीं अगर हम साथियों ई डब्ल्यू एस का बात करें तो ई डब्ल्यू एस में पैंसठ से सत्तर के बीच में अगर आप स्कोर किए हैं, है ना, एस एन के में पैंसठ से सत्तर के बीच में, तो आप निश्चित रूप से आएंगे। साथियों, किसी अभ्यर्थी को ऐसा बुरा भी लगता होगा कि इतना ज़्यादा कट ऑफ क्यों बताया जा रहा है, लेकिन साथियों मैंने आपको अभी एनालिसिस दिखाया कितने अभ्यर्थी एग्जाम में अपीयर हुए थे, कितने अभ्यर्थी से आपका कंपटीशन है, इसके आधार पर आपको हम बता रहे हैं। साथियों, हम ई डब्ल्यू एस फीमेल का बात करें तो 55 प्लस अगर आप, आपका स्कोर है 55 से अंठावन के बीच में, तो निश्चित रूप से आप, है ना, यह समझिए कि आपकी नौकरी पक्की है। साथियों, अगर हम बात कर लेते हैं आगे ईबीसी का, तो ईबीसी में आप देख सकते हैं कि ईबीसी में अगर मेल अभ्यर्थी 60 से पैंसठ के बीच में स्कोर किए हैं, 60 प्लस समझिए ना, साठ पैंसठ के बीच में स्कोर किए हैं, तो आपकी नौकरी पक्की है। अगर हम इसी में फीमेल का बात करें तो कम से कम आपका 55 प्लस होना अनिवार्य है। साथियों, एससी का बात करें तो एससी में आपको तिरपन से सत्तावन के बीच में स्कोर है, तिरपन प्लस या तिरपन से सत्तावन के बीच में, तो आप कट ऑफ के अंदर आ सकते हैं। यही हम अड़तालीस प्लस बात कर ले तो यह फीमेल का आ जाएगा। साथियों, एसटी का बात कर ले तो एसटी में आपको 45 से 50 के बीच में आप स्कोर किए हैं, है ना, तो निश्चित रूप से आप इस कट ऑफ में आ सकते हैं। और 40 से 45 के बीच में, है ना, चालीस, सॉरी, 40 से 45 के बीच में, 40 से 45 के बीच में अगर फीमेल अभ्यर्थी इसमें स्कोर किए हैं तो आप ऐसा समझिए कि संस्कृत विषय में आपका चयन हो जाएगा। अब देख सकते हैं आगे पीएच जो अभ्यर्थी है, है ना, अगर 50 प्लस स्कोर की हैं, कम से कम 50 प्लस, तो आपका कट ऑफ में आने का अधिक चांस बन रहा है। और अगर 48 प्लस फीमेल इसी में किए हैं तो आप समझिए कि आपका निश्चित रूप से हो जाएगा। साथ ही समझिएगा इस साइड मेल है और इस साइड फीमेल। अगला हम देख लेते हैं, अगला जो विषय होगा यहाँ पर आपको हम भी बताएंगे उर्दू। उर्दू में भी मैंने एनालिसिस किया कितने अभ्यर्थी भाग लिए थे, कितना कंपटीशन है, कितना सीट था, इसके अकॉर्डिंग आपको हम अभी बता रहे हैं। उर्दू अभी बताएंगे आपको उर्दू। तो इस उर्दू विषय में आपको यूआर में जो कंपटीशन आपको देखने को मिलेगा वह कम से कम पैंसठ, पैंसठ से सत्तर के बीच में आपका स्कोर है, तो आप निश्चित रूप से यूआर में चयन हो सकते हैं जनरल से, है ना। और 60 से 63 के बीच में, 60 से 63 के बीच में अगर फीमेल अभ्यर्थी यहाँ पर स्कोर किए हैं तो आप समझिए कि आपकी नौकरी पक्की है।
ई डब्ल्यू एस का साथियों बात कर लेते हैं। ई डब्ल्यू एस से तिरसठ से पैंसठ, तिरसठ से पैंसठ के बीच में आपका स्कोर है, तिरसठ से पैंसठ के बीच में, तो आप भी समझिए कि आप कटअप में आ सकते हैं। और यहीं अगर हम बात कर लेते हैं कि पचपन प्लस जो अभ्यर्थी किए हैं, आपको बता दें कि ई डब्ल्यू एस में उर्दू से, तो इसके अकॉर्डिंग जब अभी जो मैंने आपको एनालिसिस बताया है ना, इसके अकॉर्डिंग आप कट ऑफ में आ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा बीसी या ओबीसी कह सकते हैं इसको, है ना। बीसी में आपको अंठावन से साठ के बीच में स्कोर होना अनिवार्य है, अंठावन से साठ के बीच में। और यहीं अगर बात कर लेते हैं बीसी फीमेल का, तो बीसी फीमेल अगर आप पचास से चौवन के बीच में किए हैं, पचास से चौवन के बीच में, तो आप निश्चित रूप से कट में आ सकते हैं। यहीं अगर हम ईबीसी का बात कर लेते हैं तो ईबीसी में साथियों आपको बता दें, ईबीसी मेल अभ्यर्थी में आपको पचपन से साठ के बीच में स्कोर होना अनिवार्य है, पचपन से साठ के बीच में। अगर यही हम बात कर लेते हैं इसका फीमेल का, है ना, ईबीसी फीमेल का, तो पैंतालीस प्लस। एक एक करके कैटेगरीज वाइज आपको हम बताएंगे। अगर एससी का बात करें तो एससी आपका भी पैंतालीस प्लस होना अनिवार्य है। और एससी फीमेल का बात करें तो कम से कम आप बयालीस प्लस ला रहे हैं तो आप सिक्योर मानिए, है ना। एसटी का बात करें तो एसटी आपको पैंतालीस से पचास के बीच में होना अनिवार्य है, पैंतालीस से पचास के बीच में। और एसटी फीमेल है तो कम से कम आपको चालीस से पैंतालीस लाना अनिवार्य है, तब आप कट ऑफ में आ सकते हैं, चालीस से पचास के बीच में। साथियों आगे हम बात कर लेते हैं पीएच कैटेगरी का, तो पीएच में अगर आप पैंतालीस से, पीएच में अगर पैंतालीस से छियालीस, मतलब पैंतालीस छियालीस आपका स्कोर है तो ऐसा समझिए आपकी नौकरी पक्की है। और बयालीस प्लस अगर आप फीमेल में की हैं, है ना, या मेल का और या फीमेल का, तो आप उर्दू में चयन निश्चित रूप से हो पाएंगे। साथियों आगे हम बात कर लेते हैं अगले सब्जेक्ट का। अगला सब्जेक्ट जो मैं अभी आपको बताऊंगा वो है आपको इंग्लिश। इंग्लिश विषय में देखिए वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा क्योंकि एक एक करके कट ऑफ जब एनालिसिस करेंगे तो निश्चित रूप में वीडियो लंबी होगी। देख सकते हैं कि हम ज़्यादा टाइम भी नहीं ले रहे हैं। देख सकते हैं आगे साथियों इंग्लिश, अभी मैंने आपको बताया कि इंग्लिश, इसमें अभी इंग्लिश का हम कट ऑफ एनालिसिस करेंगे, थोड़ा समझिएगा। इंग्लिश, इंग्लिश में साथियों अगर हम बात कर लेते हैं जनरल में, तो आपको मैंने बताया कि अदर सब्जेक्ट से थोड़ा सा इंग्लिश में भीड़ कम है, तो इसमें आपको बहत्तर प्लस अगर आप स्कोर किए हैं तो निश्चित रूपेण आप समझिए कि 9th-10th में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। यहीं अगर बात करते हैं पैंसठ प्लस फीमेल का, है ना, या मेल और या फीमेल पैंसठ प्लस जनरल से है तो निश्चित रूप से आप अगर अदर स्टेट वाले भी हैं तो आपको हो जाएगा। साथियों हम ई डब्ल्यू एस का बात करें तो ई डब्ल्यू एस में कम से कम आपका पैंसठ प्लस होना अनिवार्य है, क्योंकि पैंसठ प्लस अभ्यर्थियों के अकॉर्डिंग हम बता रहे हैं कितना अभ्यर्थी इसमें भाग लिए थे। और यहीं अगर हम बात कर लेते हैं कि फीमेल का इसी में, तो पचास से पचपन के बीच में, पचास से पचपन के बीच में होना अनिवार्य है। और इसमें हम साथियों बात करें कि बीसी कैटेगरी का, बीसी में आपको तिरसठ से छियासठ, तिरसठ से छियासठ के बीच में, और यहीं पर आपको हम बात करें तो पचपन से साठ के बीच में, यहीं पचपन से साठ के बीच में हम यहाँ पर फीमेल का बात कर लेते हैं, यह मेल है और यह फीमेल है, ध्यान रखिएगा। आगे ईबीसी का बात कर लेते हैं अब। ईबीसी में आपको बता दें, ईबीसी में आपको 60 से पैंसठ के बीच में, या अगर आप 60 प्लस स्कोर किए हैं, 60 प्लस स्कोर किए हैं तो ईबीसी में आपका चयन इंग्लिश विषय में निश्चित रूपेण हो जाएगा। और 50 प्लस या 50 से 55 के बीच में जिन महिला का स्कोर है फीमेल्स का, है ना, ईबीसी में इंग्लिश से, तो निश्चित रूप से आपका भी चयन हो जाएगा। साथियों को बताया कि एससी की कैटेगरी में कि जो अभ्यर्थी तिरपन, एससी में जो तिरपन प्लस स्कोर किए हैं तो उसका भी निश्चित रूप से रिपेन होने का चांस बन रहा है। और अगर आप 45 प्लस या 42 प्लस भी किए हैं, है ना, एससी से इंग्लिश में, तो निश्चित रूपेण हो जाएगा, क्योंकि एससी में थोड़ी सी सीट अधिक है। एसटी में बात करें साथियों, एसटी में अगर आप 50 प्लस हैं तो आपका भी होने का चांस बन रहा है मेल का। और फीमेल का बात करें तो कम से कम 45 प्लस होना अनिवार्य है। आपने स्कोर किया होगा, मुझे ऐसा लगता है। साथियों आगे हम बात कर लेते हैं कि पीएच अभ्यर्थी जो दिव्यांग अभ्यर्थी हैं, है ना, फिजिकली हैंडीकैप्ड, वह अगर 45 या 48 प्लस बात करें, 48 प्लस आपका स्कोर है तो ध्यान रखिएगा आपका निश्चित रूपेण होगा। यहीं अगर हम बात करें 45 के प्लस में आप अगर पीएच स्टूडेंट इंग्लिश से हैं 9th 10th में, तो आपका चयन इंग्लिश विषय में होने जा रहा है। आगे हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा साइंस विषय के लिए। साइंस सब्जेक्ट में मैंने आपको बताया था कि थोड़ा सा भीड़ अधिक है, तो इस साइंस सब्जेक्ट में थोड़ा सा देखिएगा, साइंस में अगर हम बात कर लेते हैं जनरल कैटेगरी के अभ्यर्थियों का, ध्यान रखिएगा इसमें अगर आप 75 प्लस स्कोर किए हैं, 75 प्लस स्कोर होना चाहिए और माइनस एटी मतलब क्या 80 से कम और 75 से ज़्यादा, सीधा समझिएगा 75 से 80 के बीच में आपका स्कोर है तो यह समझिए आपकी नौकरी पक्की है। अगर इससे कम किए हैं तो आप आशा भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको मैंने अभी दिखाया कि कितने अभ्यर्थी साइंस सब्जेक्ट में थे। अभी मैं आपको कट ऑफ साइंस का बता रहा हूँ, यहाँ पर मैंने लिखना भूल गया था, ध्यान रखिएगा इस बात को। आपने देखा कि जनरल में जो अभ्यर्थी होंगे साइंस से कम से कम 75 से 80 के बीच में, और 70 प्लस होना चाहिए आपको फीमेल का, जो कि 9th 10th में आपको साइंस से होना चाहिए। अब हम आगे बात कर लेते हैं साथियों, बीसी या कह सकते हैं इसको ओबीसी, 70 से 75 के बीच में इसका कट ऑफ जाने का चांस बनता है। यही अगर बात कर लेते हैं कि इसी के फीमेल का, तो कम से कम 55 से 60 के बीच में आपने स्कोर किया है तो निश्चित रूप से आपका हो जाएगा। ध्यान रखिएगा इस केवल साइंस के लिए बात करते हैं, ये 55 आप माइंड में से हटा दिए, कम से कम 60 प्लस आपका स्कोर होना चाहिए, है ना। मैंने 55 से 60 बताया, लेकिन कम से कम 60 निश्चित रूप में जाएगा। यह साइंस है, इसमें भीड़ बहुत ही अधिक थी। अब अगर हम बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस का, तो ई डब्ल्यू एस में अगर आप पैंसठ प्लस किए हैं, अगर मेल हैं, पैंसठ प्लस अगर मेल हैं तो आपको होना निश्चित रूप से तय है। और अगर 55 प्लस किए हैं क्या चीज़ में, साइंस में 9th 10th में, तो निश्चित रूप से फीमेल का, है ना, तो हो जाएगा।
ईबीसी के, अब बात कर लेते हैं ईबीसी कैटेगरी का। अगला आप देख सकते हैं ईबीसी में आपको हम अभी बता रहे हैं कि ईबीसी कैटेगरी में अगर आप छियासठ प्लस स्कोर किए हैं तो आपको साइंस विषय में चयन होने का सौभाग्य प्राप्त होगा। साथियों, अगर आपका 53 प्लस अगर आप फीमेल हैं तो निश्चित रूप से होगा। मैंने बार बार बताया कि इस साइड मेल, इस साइड फीमेल है। अब हम एससी का बात कर लेते हैं। तो एससी कैटेगरी में यहाँ पर देख सकते हैं कि पचपन से साठ, पचपन से साठ के बीच में अगर आप स्कोर किए हैं तो आपका चयन निश्चित रूप से साइंस विषय में हो जाएगा। और 50 से 55 के बीच में फीमेल का अगर है तो आप सिक्योर मानिए कि आपकी जॉब पक्की है। आगे देख सकते हैं कि एसटी विषय में एसटी, सॉरी एसटी कैटेगरी में आपको बता दें, एसटी में आप अगर 55 प्लस स्कोर किए हैं साइंस से तो निश्चित रूप से हो जाएगा। यहीं अगर फीमेल का बात करें तो कम से कम 50 प्लस स्कोर किए हैं तो हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं पीएच स्टूडेंट का, तो पीएच में भी आप चौवन पचपन के करीब मान सकते हैं। और यहीं फीमेल का बात करें तो कम से कम पचास प्लस सेम इसके बराबर कट ऑफ जा सकता है इसमें। आगे हम बात कर लेते हैं, एक और विषय है, है ना, जो कि मैथ्स है। मैंने आपको बताया कि मैथ्स में भी बहुत ही अधिक भीड़ थी। मैथ्स में साथियों आपको बता दें कि सबसे डिफिकल्टी लेवल में आपको मैंने मैथ भी बताया था कि सेकंड पोजीशन में आता है, है ना। फर्स्ट पोजीशन पे सबसे अधिक अभ्यर्थी थे एसएसटी में, और सेकंड पोजीशन मैंने बताया था कि मैथ में भी बहुत ही अधिक भीड़ है। तो इसके अकॉर्डिंग आप समझिएगा, है ना, कि कम से कम सेम एसएसटी जैसे आप स्कोर किए हैं 80 प्लस, ध्यान रखिएगा 80 प्लस आपका स्कोर है तो आप अपने आप को सिक्योर मान सकते हैं। अधिक भी हो सकता है, इससे दो मार्क कम भी हो सकता है। अब आगे बात कर लेते हैं फीमेल में कम से कम 75 प्लस आपका स्कोर होना अनिवार्य है, वह भी जनरल कैटेगरी से। बात कर लेते हैं ओबीसी ईबीसी का, तो इसमें ध्यान समझ, ओबीसी बीसी, सॉरी ईबीसी नहीं ध्यान रखिएगा, ओबीसी बीसी, तो इसमें देखिएगा कि 75 से 80 के बीच में अगर आपका स्कोर है, 75 से 80 के बीच में जो भी अभ्यर्थी मेल से ओबीसी में है तो आपका सिलेक्शन पक्का है, वह भी मैथ सब्जेक्ट में। और इसी में अगर आप अंठावन प्लस स्कोर या 60 प्लस स्कोर किए हैं फीमेल कैटेगरी के, तो आप यह समझिए कि आपका चयन मैथ्स विषय में होने जा रहा है। साथियों अगर हम बात कर लेते हैं कि E W S, E W S में बहत्तर से कम से कम बहत्तर प्लस या कम से कम 80 के बीच में, बहत्तर से 80 के बीच में आपका स्कोर है तो यह समझिएगा कि मेल में आपका चयन हो रहा है, है ना। और आगे हम बात कर लेते हैं कि 60 प्लस अगर फीमेल में आपने स्कोर किया है तो आप समझिए कि मैथ्स विषय में आपका 9th-10th में चयन निश्चित रूप से हो जाएगा। साथियों हम बात कर लेते हैं अब आगे ईबीसी कैटेगरी का। ईबीसी में आपको बता दें सड़सठ से सत्तर के बीच में, सड़सठ से सत्तर के बीच में आप बीच में अगर आपने स्कोर किया होगा सड़सठ से सत्तर के बीच में, तो निश्चित रूप से आपका चयन ईबीसी कैटेगरी में मैथ विषय में हो जाएगा। आगे हम बात कर लेते हैं कम से कम पचपन से साठ के बीच में, पचपन से पचपन से साठ के बीच में आपने स्कोर किया है मैथ्स में तो हो जाएगा, वो फीमेल कैटेगरी के अभ्यर्थियों के लिए बात है यहाँ पर।
एससी विषय का बात करें तो एससी में आपको अंठावन से साठ के बीच में कट ऑफ जाने वाला है, अंठावन से साठ इस कैटेगरी में रहेगा क्योंकि इसमें अभ्यर्थी कम होते हैं। आगे तिरपन से छप्पन, कम से कम तिरपन प्लस आपका स्कोर है पचपन के बीच में, तो आप यह समझिए कि फीमेल में आपको एससी में सीट मिल जाएगा और मेल का अंठावन से साठ। एसटी का बात कर लेते हैं तो एसटी में आप समझिएगा, एसटी में कम से कम आपका पचपन से साठ के बीच में स्कोर होना चाहिए, पचपन प्लस मान के चलिए, है ना। और अगर अड़तालीस प्लस या पचास प्लस आपका है फीमेल में एसटी का, तो यह आप समझ सकते हैं कि आपकी नौकरी पक्की है। और यही हम सेम पचास प्लस ले लेते हैं पीएच का, पचास से पचपन भी जा सकता है, है ना, पीएच कैटेगरी में। और इसमें आपको बता दें कि अड़तालीस या आप कह सकते हैं पैंतालीस, पैंतालीस और अड़तालीस के बीच में आपको पीएच फीमेल का जा सकता है कट ऑफ। साथियों, मैंने आपको बहुत ही एनालिसिस के साथ कट ऑफ बताया है ना, एक एक करके सभी विषय का, जैसा कि आपने अभी देखा। तो इसके अकॉर्डिंग आपका मार्क कितना आ रहा है ज़रा कमेंट कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में हम आपका रिप्लाई ज़रूर देंगे, क्योंकि आप हो सकते हैं कि मेरे बड़े भाई हो, छोटी भाई हो, है ना, बहन हो, तो साथियों आपका हेल्प करना मेरा कर्तव्य बनता है। साथियों, आज का वीडियो वास्तव में बहुत लंबा हो गया है, हम इसके लिए माफ़ी चाहते हैं और शायद इतना लंबा वीडियो नहीं होता तो हम इस तरीके से कट ऑफ का एनालिसिस नहीं कर पाते। आज के वीडियो को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो में अभी तक बने हैं तो।